सुपर थर्टी के संचालक आनंद कुमार ने एक साल के लिए स्थगित कर दी है और ये जानकारी Facebook पर शेयर करते हुए उन्होंने कहा कि इस साल मैंने एक भी एडमिशन नहीं लिया। उन्होंने कहा कि लगातार 18 सालों तक सफल संचालन के बाद एक साल के लिए ब्रेक लगा दिया है। उन्होंने अगले साल कुछ बड़ा करने का ऐलान भी किया है। अपने Facebook पेज पर उन्होंने ये लिखा कि अंतिम सांस तक ये प्रयास रहेगा कि पैसे के अभाव में गरीब बच्चों की पढ़ाई नहीं छूटे। उन्होंने लोगों से सहयोग और आशीर्वाद देने की भी अपील की है। अपने पोस्ट में लिखते हुए उन्होंने कहा कि 18 वर्षों से लगातार सफलतापूर्वक चल रहे सुपर थर्टी को अब और बड़ा करने का समय आ गया है। मैंने जितना सोचा था उससे भी कहीं बहुत ज़्यादा सफलता मिली और आज गरीब परिवारों के सैकड़ों स्टूडेंट ऊंचे पदों पर आसीन होकर देश दुनिया में सुपर थर्टी का नाम ऊंचा कर रहे हैं। और इस वर्ष कई व्यस्तताओं के बीच सुपर थर्टी से मैंने एक साल का ब्रेक ले रखा है। इस वर्ष मैंने सुपर थर्टी का बैच लिया ही नहीं ताकि कुछ और बड़ा करने के लिए देश दुनिया घूमकर कुछ सीखने के लिए मैं समय निकाल सकूं। आनंद कुमार ने आगे लिखा कि सुपर थर्टी film के रिलीज़ के बाद लोगों की उम्मीदें काफ़ी बढ़ गई है, इसलिए अब मैं बहुत बड़े पैमाने पर कुछ बड़ा करने जा रहा हूं, जिसकी घोषणा मैं अगले साल तक करूंगा। बताते चलें कि गरीबों के प्रतिभाशाली बच्चों को आईआईटी में प्रवेश दिलाने के लिए विख्यात पटना के सुपर थर्टी संचालक गणितज्ञ आनंद कुमार पर गुवाहाटी हाईकोर्ट ने एक जनहित याचिका की सुनवाई के दौरान नवंबर में उनके ऊपर पचास हज़ार रुपये का जुर्माना लगा दिया था। इसके साथ ही उन्हें व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में पेश होने के आदेश भी दिए गए थे और याचिका में छात्रों द्वारा आनंद पर सुपर थर्टी के नाम पर ठगी करने का आरोप लगाया गया था। हालांकि हाईकोर्ट ने इस मामले को बंद करते हुए याचिकाकर्ताओं को पटना हाईकोर्ट जाने की सलाह दी थी। और अब सुपर थर्टी का आनंद कुमार का कहना है कि जनवरी 2020 में जे डबल ई मेंस की परीक्षा होनी है और इसके ठीक पहले वो ये जानकारी देने के लिए सवाल उठ रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.